This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purpose only.
Hello everybody, welcome to Gateway Solutions. कैसे हैं आप लोग फ्रेंड्स? आज मैं आपके लिए एक नई RDP लेके आया हूं, वो भी हम लोग फ्री में क्रिएट करेंगे। इसके लिए आपको कोई फोन नंबर, कोई क्रेडिट कार्ड, किसी भी तरह की कोई भी जरूरत नहीं है। आपके पास सिर्फ एक जीमेल की आईडी होनी चाहिए। ओके, तो वीडियो स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को पूरा देखें और कहीं से भी स्किप ना करें। और एंड में अगर आपको वीडियो बढ़िया लगे तो प्लीज इसे लाइक करें, शेयर करें और जो नए व्यूअर्स देख रहे हैं वो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल का नोटिफिकेशन आइकन भी दबाएं। फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बार डेमो दिखा देता हूं। आप जैसे जानते ही हैं कि मैं इंडिया से बिलोंग करता हूं और पंजाब से, और जो इस समय मेरा आईपी शो हो रहा है वो हो रहा है सिंगापुर का, और ये मेरा आईपी एड्रेस है और ऑपरेटिंग सिस्टम है linux। जो आज RDP हम लोग बनाएंगे वो हम लोग kali linux की बनाएंगे। और अगर मैं आपको इंटरनेट की स्पीड चेक करवा दूं तो हमें लगभग डाउनलोड स्पीड 687 MB मिल रही है और अपलोड स्पीड 582 MB मिल रही है। तो ये मेरी RDP है। मैं आपको एक बार इसे छोटी करके मिनिमाइज करके भी दिखा देता हूँ। ये देखिए, मैंने इसका साइज छोटा कर दिया है और मैं OBS को कर देता हूँ मिनिमाइज। ये मेरी RDP चल रही है ऊपर और ये मेरी एक्चुअल विंडो है, ठीक, जो कि हमारी विंडोज 10 है। और RDP में जो मैं यूज कर रहा हूँ वो है मेरी linux काली। ओके, मैं ये मिनिमाइज करके दिखाता हूँ आपको। ठीक, ये kali linux का लोगो लगा हुआ है। तो इस RDP को हम लोग करते हैं बंद और मैं आपको बिल्कुल स्टार्टिंग से इसे कैसे बनाना है वो आज सिखाऊंगा। ये जो हमें दो लिंक्स की जरूरत होगी और ये दोनों लिंक मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा अपने ब्लॉग पर और उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। फर्स्ट हमने ओपन करना है हमारे कंसोल को। ओके, तो कंसोल को ओपन करने के लिए चाहे तो आप यहाँ से इस लिंक को कॉपी कर लीजिए। ब्राउजर ओपन कर लेते हैं हम अपना। तो आपने भी ब्राउजर ओपन कर लेना पहले और उसके बाद आप अपने किसी भी ईमेल आईडी में लॉगिन कर लीजिए। ओके, तो मैंने ईमेल आईडी चेंज की है आप लोगों को दिखाने के लिए। तो यहाँ पर अगर मैं अपने उस लिंक को पेस्ट करता हूं और उसके बाद इंटर प्रेस करता हूं तो हमारे पास कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होगा। ओके, तो फर्स्ट स्टेप आपका क्या रहेगा कि आपने यहाँ जो ये हमें शेल का आइकन शो हो रहा है इस पर हमने क्लिक करना है। तो पेज को पूरी तरह से लोड होने दीजिए और इस समय ये आपको फेड शो हो रहा है। जब ये प्रॉपर डार्क हो जाएगा, लोड हो जाएगा, तो उस समय आपने यहाँ पर क्लिक कर देना। ओके, बाकी इस लिंक में मैंने ऑटो डाला हुआ है इसलिए आपका ये ऑलरेडी यहाँ नीचे रन होना स्टार्ट हो चुका है। आप इसे चाहे तो आप यहाँ से ड्रैग करके बड़ा कर लीजिए, चाहे आप इस बटन पर क्लिक कीजिए और ये आपका न्यू पेज में शेल ओपन हो जाएगा। ओके, तो इस लिंक के हेल्प से हम सीधा यहाँ पर शेल में लॉगिन हो जाते हैं। फिर यहाँ पर हमने जो ये हमारी सेकंड कमांड है इसे कॉपी करके पेस्ट कर देना है।
ओके, तो मैंने कॉपी कर ली है, अब मैं इसे यहाँ पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट करने के लिए आपको Ctrl+V दबाना होगा, ठीक। उसके बाद पेस्ट करने के बाद आपने अपने कीबोर्ड में से इंटर प्रेस कर देना। तो यहाँ ngrok का टोकन मांगा जा रहा है, उसके लिए हम लोग जाएंगे ngrok website में। तो आपने ngrok type करके सर्च कर लेना। उसके बाद जो ये आपको वेबसाइट शो हो रही है इसे आप ओपन कर लीजिए। फर्स्ट टाइम जब आप ओपन करेंगे आपने साइन अप फ्री पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर हम स्क्रॉल डाउन करेंगे, हमें शो होगा साइन अप विद गूगल, तो आपने इस लिंक पर क्लिक कर देना। यहाँ से आप मेल चूज कर लीजिए जिसमें आप इस समय लॉगिन है। अगर मल्टीपल मेल शो होती है then फिर आपने I accept the term and conditions को चेक कर लेना, फिर आपने क्रिएट अकाउंट पर क्लिक कर देना। और अगर आपका अकाउंट ऑलरेडी बना हुआ है फिर आपने यहाँ ईमेल डालनी है। मेरा भी अकाउंट ऑलरेडी बना हुआ है तो इस वजह से हमें ये मैसेज शो हुआ है। बट फ्रेंड्स इस समय मेरे को इसका पासवर्ड याद है या नहीं है ये मैं कंफर्म नहीं, बट मैं डाल के देखता हूँ। हाँ, सेम यही था। ओके, हमारा लॉगिन हो चुका है, इसे हम कर देंगे स्किप। उसके बाद आपने गॉट it पर क्लिक कर देना। यहाँ पर हम जाएंगे your अथेंट टोकन पर। यहाँ पर ये आपका टोकन शो हो रहा है, तो ये आपका टोकन शो हो रहा है। आपने कॉपी बटन पर क्लिक करके इसे कॉपी कर लेना। फिर हम फिर जाएंगे गूगल कंसोल वेबसाइट में और यहाँ पर Ctrl+V करके इसे पेस्ट कर देंगे। फिर आपसे लोकेशन पूछी जाएगी, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर कोई भी चूज कर लीजिए, बट गूगल का जो एशिया का सर्वर है वो सिंगापुर में ही सिचुएटेड है, इसलिए आपको जब आईपी चेक करेंगे सिंगापुर ही शो होगा। तो मैं यहाँ पर EU select कर लेता हूँ जिसका मीन है यूरोप। तो आपको यहाँ पर सारे शो हो रहे हैं, आपको जो चाहिए उसका जो लेफ्ट साइड में शॉर्ट 2 करेक्टर में कोड लिखा हुआ है वो आपने डालकर इंटर प्रेस कर देना। तो इस तरह से ये हमारी डाउनलोडिंग होगी पहले, फिर उसके बाद इसे एक्सट्रैक्ट करेगा हमारा कंसोल में। ओके, तो ये ngrok से आपकी linux का ISO file बोल सकते हो आप इसे, उसकी इमेज बोल सकते हो, वो डाउनलोड और एक्सट्रैक्ट हो रही है। ओके, तो जब हमारी ये RDP create हो जाएगी आपको इस तरह का इंटरफेस शो होगा। तो ये जो हमें ये हमारी RDP का एड्रेस है, आपने इस पर दो बार क्लिक करना है, ये आपका कॉपी हो जाएगा। इसे कॉपी कर लीजिए। फिर आपने यहाँ पर टाइप करना है रिमोट, और ये आपका रिमोट डेस्कटॉप कनेक्शन शो हो जाएगा और इसे आपने ओपन कर लेना है। यहाँ पर हम इसे करेंगे पेस्ट। ओके, उसके बाद शो मोर में जाएंगे और यूजर को कॉपी कर लेंगे, इसे यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। फिर आपने allow me to save credential पर क्लिक कर लीजिए। उसके बाद आपने कनेक्ट पर क्लिक कर देना है। और इस RDP को चलने में 1-2 मिनट लग जाते हैं। अगर इस तरह की एरर आती है तो आपने टेंशन नहीं लेनी है, आप एक आधा मिनट वेट कीजिए, उसके बाद फिर ट्राई कीजिए। मैं भी यहाँ पर कुछ पॉज दे देता हूँ, उसके बाद हम फिर से कनेक्ट पर क्लिक करेंगे। हमें वेट करना होगा यहाँ पर कुछ टाइम।
ओके, तो इस समय देखिए हम सक्सेसफुली कनेक्ट हो चुके हैं। फिर इसी तरह से आप पासवर्ड को कॉपी कर लीजिए और इसे भी यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए। फिर आपने ओके पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप don't ask me again पर क्लिक करेंगे और यस पर क्लिक कर देंगे। इस तरह से हमारी RDP क्रिएट हो जाएगी। यहाँ पर आप ओके पर क्लिक कीजिए और अगर यहाँ पर आपसे फिर से पासवर्ड पूछा जाता है तो टाइप कीजिए सेम जो यूजर नेम है और ओके पर क्लिक कर दीजिए। कई बार ये सीधा लॉगिन हो जाएगा, कई बार आपसे ये पासवर्ड पूछ लेता है। अब यहाँ पर वेट कर लीजिए, इसे लोड होने दीजिए। linux के अंदर क्या होता है कि जो हमारे विंडोज के अंदर मेनू होते हैं हमारे डेस्कटॉप के बॉटम में और linux में है टॉप में, kali linux में। तो ये जो आपको फिफ्थ आइकन शो हो रहा है ये हमारा वेब ब्राउजर है, इस पर आपने क्लिक कर देना है। एक चीज मैं आपको और बता दूं, यहाँ फायरफॉक्स आपका प्री इंस्टॉल्ड होता है और जब आप कोई वेबसाइट ओपन करते हैं तो आपका टैब कई बार क्रैश हो जाता है। उसका रीजन होता है आपका इंटरनेट। तो उस समय आप इसे कुछ टाइम के लिए बंद कर दीजिए, फिर दोबारा ट्राई कीजिए, चलेगी ये। उस एरर को देखकर आपने बिल्कुल भी पैनिक नहीं होना है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग चेक करते हैं अपने आईपी एड्रेस को। तो what is my IP address .com website है, उसे हम लोग कर लेते हैं ओपन। मेरी एक्चुअल लोकेशन इंडिया है, बट इस समय हमें जो शो हो रही है लोकेशन वो है सिंगापुर। अब चलते हैं हम इंटरनेट स्पीड पर। तो यहां पर मैं ओपन करता हूं गूगल फाइबर स्पीड। इसे हम थोड़ा स्क्रॉल कर लेंगे डाउनवर्ड और ये जो गो बटन है इस पर हम लोग कर लेंगे क्लिक। ओके, तो हमने यहाँ हमें ये गो बटन शो हो रहा है, इस पर हमने कर लेना क्लिक और हम लोग करेंगे यहाँ पर वेट। तो ये हमारी डाउनलोड स्पीड है लगभग 612 Mbps और अपलोड स्पीड है हमारी। बेसिकली जो ये गूगल क्लाउड पर हमें RDPs मिलती है, इनमें होता क्या है कि जो इंटरनेट की स्पीड होती है वो शेयर बेसिस पे होती है और अगर आप जब RDP use कर रहे हो तो उस समय अगर यूजर्स कम है तो आपको ज्यादा स्पीड मिलेगी और अगर यूजर ज्यादा है तो आपको कम स्पीड मिलेगी। तो ये थी हमारी RDP कि हम गूगल में गूगल क्लाउड को यूज करते हुए kali linux की RDP कैसे बना सकते हैं और आप इस RDP को अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग यूज कर सकते हैं। आप चाहे इसे CPM work के लिए यूज कीजिए, चाहे आप अपने वॉच टाइम को पूरा करने के लिए यूज कीजिए, चाहे आप किसी भी काम के लिए यूज कीजिए। अगर आपको वीडियो बढ़िया लगी है तो प्लीज इसे लाइक कर देना, शेयर कर देना और जो नए व्यूअर्स इस वीडियो को देख रहे हैं वो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल का नोटिफिकेशन आइकन भी दबाएं ताकि आपको इस तरह की इंटरेस्टिंग और टेक्निकल वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। Thanks for watching, bye.